नमस्कार दोस्तो मेरा नवे विजय एकमार आप देख रहे है कॉमिक्स पिटारा चैनल को तो चली दोस्तो हम लोग कॉमिक्स पढ़ रहे थे सलीब और इसका पहला पार्ट मैंने अपने चैनल पर अप्रोट कर दिया है पहले पार्ट मैंने इस कॉमिक्स को 20 बेस तक कभर कर लिया था अब इस पार्ट में इसके आगे कहानी को सुरू करते हैं वज़ा जीने मालुम थी उनके चेहरे चिंता की घनी लकीरों से ओध प्रोथ थे बाबा कहीं ऐसा ना हो कि जैसा हम सोच रहे हैं वैसा हो ही ना कोभी ठके ही ना वो ठकेगा दुनिया में ऐसा कोई प्राणी नहीं होता जो कड़े सारेरिक स्रम के बाद ठकता नहीं होगा कोभी जैसे महा प्राणी को थोड़ी देर लग सकती है मगर वो ठकेगा मैं अपनी चेस्टाएं और बढ़ाता हूँ और अब जमीनी हमले के साथ मैं उस पर हवाई हमला भी करवाऊंगा ची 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 फूजो के निर्देश चीलो को मिलने लगे सुरू हो गया हवाई हमला भी ओ अब चीले भी मुझे पर तूट पड़ी आखिर आज ये मेरे साथ हो क्या रहा है किस किस को मारूंगा तुक्ष प्राणियों मुझे गद्दा का आवाहन करने पर मजबूर मत करो ची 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 ब्रिक से तूट कर गिरी ये लक़ी सही वक पर मेरे हाथ लग गई अब इन चीलों के पंक उड़ा दूँगा ची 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 कोबी के वार से बचकर परहार करो हो जो उनका नित्र तुक कर रहा था कोबी कब तक लाठी की तरह घुमाता रहता उस लकडी को ये तो पीछे हटकर उड़ रहे हैं और बीच पीच में वार कर हैं ऐसे तो मैं बूरी तरह ठक जाओंगा और मेरे ठक कर गिरते ही ये चीले मुझे अपना भोजन बना लेंगी ओ तो ये योजना है इनकी ओ वो गुफा सही समय पर देखी मैं उधर ही भागता हूँ चलो चीलो से तो छुटकारा मिला ची ची लेकिन अरे बापरे ये गुफा तो खोन पीने वाले चमगादरों से भरी है हुफ चाए चाए इनसे बचने के लिए ये जिल ठीक रहेगी कोबी ने गरदन थोड़ी तेरे बाग बाहर निकाली वाह चमकादरे भी गई और चीले भी मगर इसका क्या करें कि कोबी का बाहर निकला सिर्थ तुरंथी वापस पानी में समा गया धुबुक ओ ये क्या मुझे पानी में कौन खीच रहा है गुलुब फिर से सामत आईद आ गई थी कोबी की या कहें कि उन मगर मच्छों की कोबी की टांगों तो तुमने देख ली अब उसकी सूरत भी देख लो कम जातो क्योंकि अब ऐसी सूरत तुम कभी नहीं देख पाओगे थर थकाओट के लच्छन कोबी के चेहरे पर अब दिखाई देने लगे थे फुजो बाबा वो थक रहा है मेरे ख्याल में अब मुझे खुच जाकर कोबी को बंधक बनाने की कोशिस कर दी चाहिए नहीं मेरे आदेश तक रुको उसे बुरी तरह थकाना मेरा उद्देश से है उस मगर मच कोबी के चंगुल से छुडाना होगा कम वक्त मारे मेरी टान तो तु नहीं खा पाया ले ये घूसे खा और खा फुजो ने निकठी चरते उन बारा सिंगों को आदेश दिया गुरुक गुरुक दूसरे ही पल धार आ कोबी पर जब भी कोई परहार करता है तो मेरा दिल दहल जाता है भेडिया कहीं कोई वार जानलेवा हो गया तो हम ऐसा करने के लिए मजबूर है जेन वो देखो जंगल की रक्षा की खातेर जंगली जानवर भी तो कष्ट सहकर अपना सहयोग दे रहे है हम तुझे कम से कम बारा चक्कर लगा कर फेकूंगा हम तुभी फूजो के बीचाई जाल में लगातार फस्ता चला जा रहा था कोभी पागलो की तरह भगोरे बारा सिंगों के पीछे भागा गुरुक गुरुक छोड़ूंगा तुमें भी नहीं क्रोध में उसे इस बात का ध्यान ही नहीं रहा कि वो पूँच बढ़ा कर भी उनके भागदोर पर अंकुस्त लगा सकता है रुका तब जब तुम हाँ मैं भेडिया बहुत देर से तुमारी भागदोर देख रहा हूँ धम जंगल में तुपान मचा रखा है तुमने धाड अब इस तुपान को सांथ हो जाना चाहिए और ये तुपान तभी सांथ होगा जब तुम सांथ होगे और तुम तभी सांथ होगे जब तुमारे होस सांथ होगे धाड कोबी ने पूच का फंदा भेडिया के गले में जकर दिया लगता है सारे जंगली जानवरों के साथ साथ 13 भी दिमाग खराब हो गया है साथ तुझे नहीं पता कि सुबर से भागते भागते लड़ते लड़ते दिमाग तुम मेरा भी खराब हो चुका है और जब कोबी का दिमाग खराब हो जाता है ना तो सब की सामत आ जाती है अच्छा हुआ इस सामत का सिकार होने तू आ गया धार ओफ तुझे ये बात समझाई नहीं जा सकती कोबी कि सामत तो हम सब की आने वारी है सामत ना आए उसी का इंतिजाम करनी की कोशिस कर रहा हूँ धार किसी और की आए या ना आए पर तेरी तो आ गई है भेडिया अब मेरा सारा गुस्सा तुझ पर ही उत्रेगा तुझे पढ़ गए हैं अब जान के ला ली कोबी ने पूँच पर दवाब बढ़ाया ही था कि अरे ये क्या कर रहे हो नरा धमो मेरी पूँच को क्यों काट रहे हो साबास साबास काट दो जल्दी करो चिंता मत करो उसकी पूँच तो दूसरी उगाएगी कमबक तो नमक रामो तुम मेरे सेवक हो या मेरे दुस्मन साबास साबास नमक रामो एक तो तुम मेरे बिना बुलाए आगए दूसरे मेरे दुस्मन की ही मदद करी पहले तुमें ही सबक सिखा दूंगा कोबी हैरान हो रहा है कि आज उसके भेडिया फोच उसके खिलाप कैसे हो गई कोबी इस बात को कभी नहीं समझ पाएगा कि ये सब उसकी और जंगल के रक्षा के लिए ही मेरे कहने पर उसके खिलाप हो गए है लेकिन हमें हमारी कोशी से करते हुए साथ घंटे बीच चुके हैं फूजो बाबा अब बाकी बचे पाँच घंटों में हम अपने मकसद में सफल हो जाएंगे न इरादे अटल हो तो सफलता कदम चूमती है जेन वो देखो भेडिया के त्रीव जटके से कोबी का सिर्ट चटान से जटक राया भेडिया को ऐसे वार और करने होंगे धड़ाक हम इस बार कोबी ने अपने तेज दातों से रसी काट डाली कटाक और तब कोबी के पुकार से जेसे जंगल गोंज उठा जै भेडिया देवता मदद गद्दा कोबी के हाथ में प्रकट हुई लेकिन पर्देंकारी गद्दा को सम्हालने का बल अब कोबी की बाजूओं में ना रहा था अरे ये क्या गद्दा मेरे हाथ में प्रकट होते ही नीचे गिर गई और फिर गायब हो गई उफ मेरे हाथ गद्दा का भार्द नहीं उठा पाएं पर्वत्तक को उठा लेने वाला तेरा हाथ कैसे धरासाई हो गए कोबी मैं दोबारा गद्दा का आवाहन करूँगा ये नहीं हो सकता जै भेडिया देवता मदद गद्दा पुना परकटू हुई मगर परिराम वही पहले वाला ही रहा ओ गद्दा फिर मेरे हाथों से छूट गई गद्दा हाथ में आते ही मेरा ये हाथ दोसो साल के बुड़े की तरफ काप किया अभी तो तेरा पूरा सरीर भी ऐसे ही कापेगा कोबी क्योंकि कई घंटे तक भाग दोड़कर के तेरा सरीर बुरी तरह से ठक चुका है फूजो के चेहरे पर वो नजारा देखते हुए अत्यधिक परसंता फैल गई जो कि उसके चेहरे पर नहीं सब्दों में व्यक्त हो रही थी सायद हम काम्याब होने वाले हैं जेन जेन कोभी बुरी तरह से ठक चुका है हमारी कोशी से सफल होती नजर आ रही है अब भेडिया कोभी को उचालता हुआ उसी ओर ले जा रहा है जहां मैंने उसके लिए जाल फैला दिया है धार भेडिया तु मेरी ठकावट का गलत फैदा उठाना चाहता है ये लड़ाय के उसूलों के खिलाप है जेन को पता चलेगा तो वो तुम से बात करना तो दूर तेरी सूरत मी नहीं देखेगी तो फिर मिल जेन से वो भी यही है वो रही ओ जेन तुम भी यही हो हमारी लड़ाय तुम कैसे देख रही हो आज क्या हो गया है तुमें आज बीच में क्यों नहीं पड़ी तुम मैं समझ गया क्योंकि आज मैं ठक गया हूँ इसलिए आज मैं समझ गया कि तुम भेडिया की तरफ हो हर बार बंद करो बंद करो कहती हुई लड़ाई में इसलिए कुद परती हुँ ताकि ये मेरे हाथो ना मारा जाए पर ये मरेगा मेरे ही हाथो से मैं इतनी जल्दी हार नहीं मानूं का भेडिया मैं आ रहा हूँ मार मार कर तुझे पांसो साल का बुढ़ा बना दूंका ये क्या मैं गिर कैसे पड़ा क्या पाउं भी साथ छोड़ गए धम तबी खेशता चला गया कोबी का पूरा जिस्म अरे ये क्या इसक्रे खेचो खेचो साबास ये ये सब तुम क्या कर रहे हो मुझे भेशो से क्यों खिचवा रहे हो तुमारी सारी जी कैसा हैं थोड़ी देर में सांथ हो जाएगी कोबी जमिन पर रगड़ा एम खीचा जाता कोबी का जिस्म कब एक अस्तान पर पहुंच कर ठहर गया इसका कोबी को पता तक ना चला आज पता चल गया कि जेन भी मेरी दुस्मन है थोड़ा सांस ले लूँ फिर एक एक की खबर लूँगा फोजो और जेन ने उसकी टांगों से बंधे रसी खोली याद रखोंगा जेन याद रखोंगा कि तुमने मुझे जंगली भेंसों से खिचवाया था हीरन से पिटवाया गैंडे से भी पूरे जंगल ने मारा है आज मुझे हम मजबूर है कोबी हम मजबूर है अब तुम मुझे उठा कर कहा ले जा रहा है भेड़िया इस तरफ दलदल है मारोगे क्या मुझे आज मैं तुझे दलदल की तरफ नहीं ले जा रहा कोभी चुकि यहां से वैसे भी बहुत दूर है मैं तुझे यहां लटकाने लाया हूँ इतना सब तुमने मुझे यहाँ लटकाने के लिए किया है किस तरह की मौत मारना चाहते हो तू मुझे तू सलीब पर लटका है कोभी और अब मैं तुझे सलीब से बांधूंगा सलीब पर? जेन ये तुम क्या कर रही हो भेडिया को पाने के लिए मुझे मरवा रही हो फूजो बाबा, तुम तो बहुत नयाए पर ये बनते थे इस तरह मेरी हत्या करना क्या यही है तुमारा नयाए? खुब, खुब हसने भेडिया पर देख लियो गुरुराज भाट की मेरी हत्या का बदला जरूर देंगे बुरी मौत मरोगे तुम सब भेडिया उसे दुर्दुम लकड़ी की सखाओं से बांधने लगा तुम ठीक कह रहे हो कोपी, हम सब बुरी मौत ही मरेंगे लेकिन तब जबकि तुम अजाद होगे दरसल तुम्हें बुरी तरफ ठका कर यहां तक लाने के पीछे हमारा एक उद्दे से था क्या मतलब? आज मैं तुम्हें बताती हूँ कोपी तुम कह रहे थे ना कि मैं तुम्हारी और भेडिया की लड़ाई में हर बार कोट पड़ती हूँ पर आज क्यों बीच में नहीं आई? आज मैं बीच में इसलिए नहीं आई क्योंकि आज सवाल तुम दोनों की जिंदगी और मौत का नहीं बलकि पूरे जंगल के अस्तित्व का है हाँ कोपी जेन उसे सब बताती चली गई जिसे सुनने के बाद कोपी बुरी तरह से बौकला उठा तु क्या? अब तो मुझे ठोक दो के? हाँ कोपी ऐसा करना जरूरी है वो देखो भेडिया तो खुच जाकर सलीब पर लटक रहा है धोका तुमने मेरे साथ धोका किया पहले मेरे हाथो ही पेर तुरुआया अब उसी पर मुझे ठोकना चाते हो मुझे खोल दो मैं भी अपने आप सलीब पर लटकूंगा अब ये मुम्किन नहीं है कोपी और इस सलीब से छूटने के लिए जरासी भी ताकत बेर्थ मत करना क्योंकि ये दुर्दुम लकड़ी की सलीब है उसी की सखाओं से तुम बंधे हो बुढ़े ठुटे कील हटा ठोकना इसलिए जरूरी है ताकि छूट पानी की कोई भी संभावना जिन्दा ना रहे जल्दी करो बाबा जल्दी करो बुढ़े ठुटे मान जा ये बात समझ ले कि मुझे कोई भी चीज कैद नहीं कर सकती चाहे वो दुर्दुम की लक्री हो या कोई फौलाद मेरी ताकत थोड़ी ही देर में वापस आ जाएगी और तब मैं छूट कर तुझे जमीन में गार दूँगा उफ ब्लेंग जंगली सेर की भाती दहार पड़ा को भी तड़ा पुठी जेन सीना दर्द से जैसे छलनी हो गया उफ नहीं मैं ये सब नहीं देख सकती कभी नहीं कील जैसे जेन के कलेजे को चीरती हुए निकल गई थी बुढ़े ठुटे मेरे छूटने से पहले जंगल छोड़ कर भाग जाना क्योंकि छूटते ही सबसे पहले मैं तुझे मालूंगा उक कोई गम नहीं मेरे तो सरीर की राख भी इस जंगल में ही उड़ेगी तुझे भी ऐसे ही ठोकूंगा बुढ़े ठुटे ऐसे ही ठोकूंगा सीने पर पत्थर रखे फूजो एक एक किल से कोवी को ठोकता चला गया जल्दी करो बाबा जल्दी करो पता नहीं क्यों मुझे बेचैनी सी होने लगी है कहीं वो पल समय से पहले ना आ जाए मेरे दिल से पूछो भेडिया अपने हाथों से तुम दोनों को ठोकते वक्त वो कैसे दाड़े मार मार कर रो रहा है उफ आज बूठा भी पसीज गया था उसके आखे भी धुंदली गई थी आसुओं ने भी सबी द्रिस्ते धुंदले कर दिया थे भीच लिये थे भेडिया ने भी अपने जबड़े ताकि करहा से होटों से बाहर आने के लिए कोई सुराक तक ना मिल सके फूजो ने उसे भी ठोक दिया पूरी भेडिया पौच उस लोम हरसक द्रिस्ते को एस्तब्द खरी खामोसी के साथ देख रही थी नमकरामो तुम्हे भी देख लूँगा ठक अपने आका के रक्षा के लिए ही तो चुप थे वो सब इस कहानी को यही समाप्त करते हैं इस कहानी की इसके आगे कहानी पढ़ेंगे हम इसके पार्ट 3 में तो मिलते हैं इसके तीसरे पार्ट में तब तक के लिए बाए अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर कर देना चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर अल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट जरूर कर लेना थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो